Hello my dear students, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys doing great. Welcome to Infinity Education YouTube channel. My name is Uttam Kumar. So guys, HPCL का फॉर्म निकल चुका है। बहुत सारे स्टूडेंट जो है फॉर्म को अप्लाई कर चुके होंगे अच्छी तरह से नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद। बट कुछ बच्चों को डाउट आ रहा है, खासकर जो बच्चा डिप्लोमा किया है उनको लेकर काफ़ी ज़्यादा डाउट आ रहा है कि सर मैंने डिप्लोमा के बाद बीटेक कर रखा है तो मैं एलिजिबल हूँ या नहीं। या फिर बहुत सारे बच्चों का ये डाउट है कि मैंने डिप्लोमा के बाद लेटरल एंट्री के थ्रू मैंने बीटेक कर रखा है, मतलब थ्री ईयर का डिप्लोमा और थ्री ईयर का बीटेक, तब मैं एलिजिबल हूँ या नहीं, या फिर सिर्फ मैंने डिप्लोमा कर रखा है तब मैं एलिजिबल हूँ कि नहीं। तो इसके रिगार्डिंग जो है वो ऑफिशियल कंफर्मेशन आ चुका है HPCL के तरफ से। क्वेश्चन राइज किया गया था, बच्चों के द्वारा ही पूछा गया था HPCL को जीमेल के थ्रू, तो उनके द्वारा रिप्लाई किया गया, तो उसी का मैं आपको दिखाने वाला हूं ताकि आप लोग को एक बिलीव हो जाए कि हाँ ये चीज़ सही है। तो चलिए पहले हम मैं आप लोग को ये दिखाता हूँ कि आप ही जैसे स्टूडेंट के द्वारा जो है कुछ कमेंट के थ्रू क्वेश्चन पूछा गया था जो इंपॉर्टेंट है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, आर द डिप्लोमा स्टूडेंट जो है वो applicable to this vacancy और नॉट, यानी कि अगर आपने सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा कर रखा है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो या नहीं। तो डियर, आपने सिर्फ अगर ओनली डिप्लोमा कर रखा है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हो, आपको डिप्लोमा के साथ साथ डिग्री भी करना पड़ेगा तब आप एप्लीकेबल हो। तो उसी से रिलेटेड और एक क्वेश्चन में आ जाता तो यहाँ तो नो हो जाएगा, ओनली डिप्लोमा स्टूडेंट जो वो एप्लीकेबल नहीं है इस वैकेंसी को लेकर, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन आ जाता है इसी से रिलेटेड कि सर मैंने डिप्लोमा प्लस डिग्री किया है तो डिप्लोमा प्लस डिग्री नहीं होगा क्या? It means ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है राजू के द्वारा कि मैंने डिप्लोमा के बाद डिग्री कर रखा है तो मैं इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता हूं या नहीं। तो देखो, वैसे जो नोटिफिकेशन का मैं बात करूँ तो अच्छी तरह से वहाँ पे बताया नहीं गया था, इसीलिए स्टूडेंट को कन्फ्यूजन था। तो ये क्वेश्चन पूछा गया स्टूडेंट के द्वारा HPCL को, तो उनके द्वारा ऑफिशियल जो है वो कंफर्मेशन आया है कि ये होगा नहीं। पहले आपको मैं वो चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन क्या पूछा गया था वो ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन पूछा गया था, respected sir and madam, I have completed BTech three year after diploma three year through the lateral entry. मतलब डिप्लोमा मैंने थ्री ईयर का करा, उसके बाद लेटरल एंट्री के थ्रू मैंने बीटेक करा। तो बीटेक फोर ईयर का होता है, लेकिन अगर आप लेटरल एंट्री से करते हो तो डायरेक्ट आप सेकंड ईयर में जाते हो, तो यहाँ से बीटेक आपका थ्री ईयर में कंप्लीट हो जाता है। तो इस बच्चा डिप्लोमा प्लस डिग्री दोनों किया है। देन बोल रहा है am I eligible for the post of E two. Basically E two क्या है? ये आपका इंजीनियर का पोस्ट है, चाहे सिविल का मैं बात करूँ, मैकेनिकल का बात करूँ, ठीक है, या फिर आप इलेक्ट्रिकल का मैं बात करूँ, या फिर IT का था, इंफॉर्मेशन का था, जिसका भी था, सबका मैं बात करूँ वो ई टू के कैटेगरी में आता था इंजीनियर के पोस्ट पे। तो क्या ई टू के पोस्ट में एलिजिबल हो या नहीं, ये पूछा गया था। Kindly reply as soon as possible as many other student have same query. अब देखो उनके द्वारा HPCL कैरियर के द्वारा ये रिप्लाई आया है। रिप्लाई क्या है उसको मैं आप लोग को बताता हूँ। रिप्लाई आया है yes, यस आया है, इट मीन्स ये आप समझ लो कि यस आप एलिजिबल हो। अगर आपने बीटेक डिप्लोमा के बाद लेटरल एंट्री के, के थ्रू आपने बीटेक कर रखा है, या फिर आप पूरा कंप्लीट करने के बाद डिप्लोमा करने के बाद भी आप बीटेक कर रखे हैं, फिर भी आप एलिजिबल हो इस पोस्ट के लिए, इजंट इट। चलिए हाँ, और एक चीज़ यहाँ पे कहा गया है, और ये तो नोटिफिकेशन में कहा गया था, as long as the engineering degree is, is as, यहाँ पे ध्यान देना इंपॉर्टेंट ये है, you have minimum sixty percent marks होना चाहिए। मतलब जो मैंने पहले बताया था ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, टो-, टोटल मैं बता चुका हूँ, हर चीज़ बता चुका हूँ, सिक्सटी परसेंट आपका होना चाहिए। अगर आप एस टी एस सी वगैरह से बिलोंग करते हो तो फिफ्टी परसेंट। ये किस परसेंटेज का बात किया जा रहा है, जो आपका जैसे डिग्री कर रखे हैं ना, आपने बीटेक कर रखा है मैकेनिकल से मान लो, तो आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, यू आर अगर हो तो, एंड, uh, ओबीसी हो तो, एंड एस सी एस टी हो, पी डब्ल्यू डी हो तो आपको फिफ्टी परसेंट मिनिमम होना चाहिए, ये कंडीशन रखा गया है। और एक मैं आप लोग को बता देता हूँ यहाँ पे, तो सर जैसे बहुत सारे स्टूडेंट क्या होता है कि डिप्लोमा करता है लेकिन वो ट्वेल्थ नहीं करता, टेंथ के बाद डिप्लोमा करता है। इन इस केस में क्या होगा, ट्वेल्थ के जगह में जहाँ पे परसेंटेज आपसे मांगा जाएगा ना, वहाँ पे आपको डिप्लोमा वाला परसेंटेज डालना है। समझ आया कि नहीं? मैंने क्या कहा, सिंपली ये समझ लो कि आपने ट्वेल्थ, ट्वेल्थ नहीं किया है, आपने टेंथ के बाद डायरेक्ट डिप्लोमा किया फिर बीटेक किया। इस केस में आपको ट्वेल्थ का परसेंटेज जहाँ पे फिलअप करना, वहाँ पे आपको क्या फिलअप करना है, जो डिप्लोमा वाला परसेंटेज है उसको आप फिलअप कर देना, ठीक है। बाकी डिग्री वाला फिलअप आप लोग परसेंटेज कर सकते हो। तो यहाँ से कंफ्यूजन जो है आप लोग क्लियर, जो क्लियर हो गया। एंड और एक था कि सिर्फ डिप्लोमा वाला स्टूडेंट तो आप अप्लीकेबल नहीं हो उसके लिए, इजंट इट। चलिए अब इसी से रिलेटेड अगर ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन था, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट वगैरह आ रहा था, पर्सनली मैसेज भी कर रहे थे, व्हाट्सअप भी कर रहे थे, तो मुझे लगा ये बता देना चाहिए, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट है जो डिप्लोमा के बाद बीटेक करते हैं, लेटरल एंट्री के थ्रू भी और आपका डायरेक्ट भी, ठीक है। तो आई होप कि ये जो कन्फ्यूजन है वो आप लोग का क्लियर हो गया होगा। एंड अगर आप फुल नोटिफिकेशन आप नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो आपको मिल जाएगा फुल नोटिफिकेशन का लिंक, वहाँ से जाके कंप्लीट देख सकते हो। सिलेबस मैंने बताया है, एलिजिबल क्राइटेरिया क्या है, कब से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, कब तक डेट दिया गया है, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सब चीज़ मैं आप लोग को बता दिया हूँ। तो जाके कंप्लीट वीडियो आप लोग देखिए, वहाँ से आपको सारा आइडिया पता चल जाएगा कौन कौन सा किसके लिए कितना पोस्ट निकला, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के लिए सब कुछ मैं बता दिया हूँ, इजंट इट। या फिर आई बटन में भी क्लिक करके आप देख सकते हो वीडियो को, ठीक है, आई बटन में क्लिक करके। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में गाइज और कोई जॉब अपडेट को लेकर, राइट। एंड अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट किया हमारे चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो आपसे छूटे ना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, बाय बाय।